तुमने अपने पिछले एक साल में कुछ भी किया हो, अगर तुमने आने वाले एक साल का अच्छे से यूज़ कर लिया तो तुमको IIT में जाने से कोई रोक नहीं सकता है। लेकिन ट्रस्ट मी गाइज, ये एक अच्छे timetable के बिना पॉसिबल नहीं होने वाला है। जब मैं अपने IIT प्रिपरेशन के टाइम में फिटजी में हुआ करता था तो एक चीज़ जो कि सारे टॉपर के रूम में कॉमन थी वो था एक timetable, एक बड़ा सा timetable जो कि उनके स्टडी टेबल के सामने ऐसे लगा रहता था। मैंने लिटरली टॉपर्स को देखा था minute to minute time table को फॉलो करते हुए एंड नो डाउट उनकी परफॉर्मेंस बहुत अलग लेवल की होती थी, इतना कि मैं भी उन टॉपर्स को देख के बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो गया था और मैं भी timetable फॉलो करने लगा था अच्छे से। अगर मैं सच कहूँ तो स्टार्टिंग में मैं timetable को सीरियसली बिल्कुल नहीं लेता था, बनाता था बट उसको फॉलो नहीं करता था अच्छे से। दो तीन महीने के बाद फिर फाइनली ये रियलाइज हुआ कि टाइम मेरे हाथों से ऐसे भाग रहा है और पूरे दिन बैठने के बाद भी ये रियलाइज हो रहा है कि मैंने कुछ पढ़ाई फिनिश ही नहीं करी है, जहाँ था वहीं पे अटका हूँ या फिर थोड़ा बहुत पढ़ा है जिससे IIT क्लियर तो डेफिनेटली नहीं हो सकता। ना तो मैं रिविजन कर पा रहा था अच्छे से, ना ही बैकलॉग्स क्लियर कर पा रहा था। लेकिन उसके बाद क्या था, थैंकफुली मेरा एक टॉपर दोस्त अंकित था जो कि संकल्प बैच में था फिटजी के, उसके साथ मैंने बैठा एंड साथ में बैठ के उसने मेरे लिए थैंकफुली एक timetable बना के दिया मुझे, जिसको मैंने फॉलो करा एंड you know well कि उसके बाद मैं कहाँ गया था। I got into IIT Delhi after that. मैंने ऑलरेडी timetable के ऊपर पहले भी वीडियोस बना रखी है, बट बहुत सारे बच्चों का ये कंप्लेन था कि वो timetable उनको स्पेसिफिकली सूट नहीं कर रहा है। द रीजन बीइंग कि कुछ बच्चे सिर्फ coaching जाते हैं और कुछ बच्चे coaching और school दोनों जाते हैं। इसलिए आज मैं तुमको case by case time table का एक टेम्पलेट दूंगा जो कि अगर तुमने अच्छे से फॉलो कर लिया तो ट्रस्ट मी तुम्हारा एक साल भी तुम्हारे लिए काफ़ी होगा IIT में जाने के लिए। अगर तुम्हारा पूरा इलेवेंथ का भी बैकलॉग है ना तो भी तुम IIT में पहुंच जाओगे। timetable को बस कंसिस्टेंटली फॉलो करना पड़ेगा। तो गाइज इस timetable में ना मैं दो चीज़ें बताऊंगा। नंबर वन कि 24 आवर्स को डिवाइड कैसे करना है एंड एक कॉमन timetable जो कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को सूट कर पाएगा। अगर वो टेम्पलेट तुमको 100% सूट ना करे तो तुम अपने अकॉर्डिंग थोड़े बहुत चेंजेस उसमें कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करते हैं उनकी जो कि school और coaching दोनों जाते हैं। तो गाइज फर्स्टली 24 आवर्स का कैलकुलेशन करते हैं। तुम्हारे 12 घंटे school और coaching में जाएंगे, 6 घंटे का school, 4 घंटे का coaching और 2 घंटे का ट्रैवल, 7 घंटे का तुम्हारा स्लीप, 2 घंटे का ब्रेकफास्ट, डिनर और डेली टास्क लाइक बेदिंग। इसके अलावा सिर्फ 3 घंटे बचते हैं जो तुम्हें सेल्फ स्टडी में लगाने हैं। अब देखो सच्चाई तो यह है कि सिर्फ 3 घंटे सेल्फ स्टडी करके JEE निकालना मुश्किल है, लेकिन उसमें बाद में आएंगे। सबसे पहले बेस्ट सूटेबल timetable का टेम्पलेट देख लेते हैं। तुमको 6 बजे उठना है, 6 से 7 के बीच रेडी होना है school के लिए ब्रेकफास्ट करके, 7 से 1 school जाना है, 1 से 3 travel, lunch, rest and power nap लेना है, 3 से 7 coaching करना है, 7 से 8:30 ट्रैवल टू होम, रेस्ट और डिनर करना है और 8:30 से 11:30 सेल्फ स्टडी करना है। फाइनली 11:30 बजे तुम सो जाओगे ताकि तुम 6 से 6.5 घंटे की स्लीप आराम से ले सको। अब देखो गाइज ये टेम्पलेट तुम आराम से फॉलो कर सकते हो एंड ऑफ कोर्स तुम्हारा शायद school का टाइमिंग अलग होगा, शायद तुम लेट उठते होगे, तो तुम उसके अकॉर्डिंग इस timetable को ऊपर नीचे थोड़ा बैलेंस कर सकते हो। अब यहाँ पे मुद्दे की बात पे आते हैं कि इस timetable के टेम्पलेट के अकॉर्डिंग सेल्फ स्टडी के लिए सिर्फ 3 घंटे बच रहे हैं, तो क्या 3 घंटे में तुम JEE क्लियर कर सकते हो? तो guys it's time to be smart now. देखो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी थी JEE विद school कि आप JEE के साथ साथ school को भी कैसे मैनेज कर सकते हो। उसमें मैंने डिटेल में बताया कि तुम कैसे IIT निकाल सकते हो अगर तुम school भी जा रहे हो तो। इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को प्लीज़ देखना and always make sure to do these two things in your daily self study slot. Number 1, revision करो जो भी तुमको पढ़ाया गया है, एंड नंबर 2, डीपीपी सॉल्व करो जो भी तुमको डेली बेसिस पे मिल रही है। इसके अलावा तुमको बचाने का काम तुम्हारे लिए school खुद करेगा, जब school तुमको छुट्टियां देगा या फिर वीकेंड्स के टाइम पे जब तुम घर पे बैठे होगे, उस टाइम पे तुम टेस्ट दे सकते हो, बैकलॉग्स क्लियर कर सकते हो या फिर मटेरियल सॉल्व कर सकते हो। ध्यान रहे, school और JEE को मैनेज करने वाली वीडियो ज़रूर देखना, डिटेल में सारी चीज़ें बताई है कि school का क्या फ़ायदा उठा सकते हो, school में तुम कैसे पढ़ सकते हो, क्या कर सकते हो, तुमको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं उन बच्चों के बारे में जो कि सिर्फ coaching जाते हैं या फिर खुद से पढ़ाई करते हैं, घर पे सेल्फ स्टडी करते हैं यूट्यूब या फिर ऑनलाइन क्लासेस की मदद से। वंस अगेन 24 आवर का कैलकुलेशन करते हैं गाइज। छः घंटे coaching में जाएंगे, अगर ऑनलाइन है तो लेक्चर्स ले सकते हो, छः घंटे का सेल्फ पेस्ड, सात घंटे sleep, three hours daily task जो कि मैंडेटरी होते हैं, seven hours of self study and one hour of refreshment. अब इस टाइम डिवीजन के अकॉर्डिंग एक एग्जैक्ट timetable का टेम्पलेट देख लेते हैं जो कि मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स को सूट करेंगे। सुबह आपको उठना है आठ बजे। अब क्योंकि आपका school होगा नहीं तो आपको school के लिए जल्दी उठने का कोई टेंशन नहीं है। एट टू नाइन के बीच में आपको ब्रेकफास्ट कर लेना है और अपने coaching के लिए रेडी हो जाना है। नौ से तीन के बीच आपको coaching के क्लास अटेंड करने हैं और बीच में लंच कर लेना है। तीन से चार के बीच में आपको आराम से अपने coaching से घर आ जाना है, हॉस्टल में आ जाना है और थोड़ा बहुत नैप लेके रेस्ट कर लेना है। चार से सात के बीच फाइनली आप तीन घंटे का सेल्फ स्टडी करते हो, कंटिन्यूस सेल्फ स्टडी जिसमें कि आप एक घंटा पर सब्जेक्ट को देते हो। फाइनली शाम के सात से आठ के बीच आप डिनर कर सकते हो या फिर अपना एक ब्रेक ले सकते हो। वंस अगेन आठ से ग्यारह के बीच आपका second slot of three hour self study जिसमें कि आप फिर से एक घंटा दोगे हर सब्जेक्ट को। और फाइनली रात के ग्यारह से बारह बजे के बीच आप बैकलॉग्स क्लियर करोगे। Once again point to be noted, backlogs and revision हर दिन करने की कोशिश करनी है, डिपेंडिंग ऑन कि आपका कितना बैकलॉग कितना रिवीजन बाकी है। अब देखो गाइस, ये जो टेम्पलेट तुमको मैंने बताया ये मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स को सूट करेंगे एंड बिना एग्जॉस्ट हुए तुम इसको अगले एक साल तक फॉलो कर सकते हो। Once again depending on your coaching का टाइमिंग, तुमको कब सोने की आदत है, कब उठने की आदत है, तुम इसको ऊपर नीचे मॉडिफाई कर सकते हो अपने हिसाब से, ताकि तुम इसका बेस्ट आउटपुट निकाल सको। बस तुमको एक चीज़ मेक श्योर करना है कि तुम डेली बेसिस पे ये तीन चीज़ें कर रहे हो। Number one, revision of whatever has been taught to you in the coaching. Number two, तुमको डीपीपी सॉल्व करना है तुम्हारे coaching ने तुमको जो भी प्रोवाइड किया है। एंड नंबर थ्री, तुमको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं मॉड्यूल से या फिर रेफरेंस बुक से। बाकी जब भी तुमको हॉलीडे मिले उसमें तुम टेस्ट दे सकते हो, बैकलॉग्स पे और अच्छे से कवर कर सकते हो। मतलब डेली बैकलॉग्स तो करना ही है, बट अगर कोई मेजॉरिटी ऑफ द बैकलॉग बचा हुआ है तो उसको तुम हॉलीडेज पे और ज़्यादा अच्छे से फोकस कर सकते हो। अब देखो, इतना सब कुछ बताने के बाद मेरे को बस तुम ये मत बोलना कि भैया मुझे timetable बनाना नहीं आता, फॉलो करना नहीं आता, फॉलो नहीं हो पाता, क्योंकि ये सब बताने के बाद भी अगर तुम अभी भी अच्छे से नहीं पढ़ पा रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी गलती होने वाली है। एक और बात मैं तुमको बता दूं कि मैं खुद के जब यही प्रिपरेशन में था ना, तो कई बारी ऐसा होता था कि मैंने एक timetable बनाया है और शायद मैंने एक ऐसे टाइम पे वो timetable बनाया है जब शायद वो timetable आने वाले एक दो महीने के लिए बहुत ही रेलेवेंट है, बट उसके बाद coaching में एक्स्ट्रा क्लासेस आ जाते थे, उसके बाद coaching में टेस्ट होने लगते थे, जिसके कारण वो timetable आगे जाके रेलेवेंट नहीं रहता था। तो तुमको तुम्हारे प्रिपरेशन के बीच में अपने timetable को कई बारी मॉडिफाई करने की ज़रूरत पड़ेगी। कई बार ऐसा होगा कि तुमको लगेगा कि तुम इस timetable को एकदम अच्छे से फॉलो कर पाओगे, बट तुमको ये रियलाइज होगा कि तुम इसको अच्छे से फॉलो कर ही नहीं पा रहे हो, बट तुमको गिव अप नहीं करना है। आइडिया यह है कि तुम जितनी भी बार अपने timetable को फॉलो करने से फेल हो जाते हो, तुमको उतनी ही बार एक नया timetable बनाना है अपनी गलतियों से सीख के, और तुमको ये पूरा ट्राई करना है कि तुम उस वाले नए timetable को अच्छे से फॉलो करोगे।
जब तक एग्जाम खत्म नहीं आता तुम इसी चीज़ को रिपीट करते रहोगे, क्योंकि ट्रस्ट मी, जब भी कोई बच्चा timetable बनाता है अपने JEE प्रिपरेशन में, वो timetable अगर वो अच्छे से फॉलो कर ले तो उसको अच्छा मार्क्स, अच्छा रैंक, अच्छा कॉलेज लाने से कोई नहीं रोक सकता, ये बात तुमको भी पता है। तो प्लीज़ जब भी timetable बना रहे हो, प्लीज़ पूरे डेडिकेशन के साथ उसको फॉलो करने की कोशिश करो, और अगर वो फॉलो नहीं हो पाता है, कुछ छूट जाता है, तो एक नया timetable बनाओ और उसको फिर से फॉलो करने की कोशिश करो। At the end of the day guys, सब कुछ डिसिप्लिन का गेम है। कुछ भी हो जाए तुमको बस ये याद दिलाना है कि ये जो एक साल है ये वापस कभी नहीं आने वाला है। तो तुमको पढ़ने का मन करे ना करे, सर्दी हो, ठंड हो, बारिश हो, कुछ भी हो, तुमको ये बोलना है कि भाई एक साल कर ले मेहनत, बाकी का आगे देखेंगे। अभी पढ़ने का timetable मैंने बना रखा है, अभी पढ़ना है तो पढ़ना है। इसके साथ साथ एक और बोनस रूल तुमको मैं बता दूं, एक फाइव सेकेंड रूल होता है जो कि तुमको अपना फॉलो करना चाहिए अपने timetable को बैलेंस करने के लिए। वो कि ये है, जिस चीज़ के लिए तुमने जो भी टाइम सेट किया है, फॉर एग्जाम्पल तुमने ये लिखा है कि नौ बजे तुमको फिजिक्स पढ़ना है, तो जैसे ही नौ बजता है पाँच सेकंड के अंदर अंदर तुमको फिजिक्स पढ़ने के लिए बैठ जाना है। अगर तुमने अपने आप को टाइम दिया ये सोचने का कि अरे यार नौ तो बज गया, अब फिजिक्स पढ़े कि नहीं पढ़े, अच्छा चलो कुछ खा लेते हैं, कुछ पी लेते हैं, नहीं, अपने मन को अगर तुम सोचने दोगे कि क्या करना है तो मन तुमको हज़ार बहाने दे देगा कि तुमको वो काम क्यों नहीं करना है। तो प्लीज़ अपने माइंड को सोचने का टाइम ही मत दो, जैसे नौ बजे फिजिक्स पढ़ने के लिए बैठ जाओ। ये है फाइव सेकंड रूल, और अगर तुमने इस फाइव सेकंड रूल को अपने timetable में इनकॉर्पोरेट कर लिया तो भाई तुम फाड़ के रख दोगे। इसके अलावा प्लीज़ कमेंट डाउन बिलो कि तुमको क्या प्रॉब्लम आ रही है अपने timetable को फॉलो करने में, डिसिप्लिन रहने में। आई डेफिनेटली ट्राई कि मैं उसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बना सकूँ, या तो तुम्हारे कॉमेंट का रिप्लाई कर दूंगा या फिर सोल्यूशन के साथ एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। मेक श्योर कि इस वीडियो के आने के एक घंटे के अंदर ही तुम अपने सारे कमेंट्स कर सको, अगर तो अच्छा होगा, क्योंकि उस एक घंटे में मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव होता हूँ कमेंट्स के ऊपर, ट्राई करता हूँ कि सारे कमेंट्स को उसी घंटे के बीच रिप्लाई कर दूँ। इसके साथ साथ subscribe to the channel, check out the series JEE जीतेंगे, जहाँ पे हमने बहुत सारी स्ट्रैटेजी वीडियोस बना रखी है, जिससे कि तुम्हारा JEE का प्रिपरेशन बहुत ईजी हो जाएगा। और साथ में भाई सब्सक्राइब कर लो चैनल को यार, अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो। इतने मेहनत से तुम्हारे लिए वीडियोस बनाते हैं, तुम्हारे फ़ायदे के लिए बनाते हैं, सब्सक्राइब करो, बहुत फ़ायदा होगा। That's all for this video. Thank you so much for watching. This is IqlipseNova signing off. See you in the next video.